Hello everyone, I hope you all are doing good in your studies. तो आपको पता है यहाँ पे मैं आप लोगों को करवा रही हूँ RRB, NORCET and ESIC की प्रिपरेशन। सो जो जो बच्चा इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहा है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। आज हम करने जा रहे हैं 731 क्वेश्चन। ऑलरेडी हम 730 क्वेश्चन कर चुके हैं और उनमें से अगर 5-6 क्वेश्चन भी आप लोगों को आते हैं तो आपके 5-6 नंबर पक्के। सो प्रीवियस वीडियो ज़रूर विजिट करिएगा। एंड RRB एंड नॉर्सेट के लिए बैचेस जो है स्टार्ट हो चुके हैं। आप इस नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके आज ही मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। ESIC के जो क्लासेस हैं वो फिनिश होने जा रही हैं और RRB एंड नॉर्सेट की जो स्टार्ट हो गई हैं। सो RRB एंड नॉर्सेट के लिए मेरे पास दो बैचेस जो हैं वो स्टार्ट हुए हैं। एक है 1499 का बैच जो कि है 3 मंथ्स का बैच। ये full live and recorded batch है जिसमें आपको लाइव भी मिलेगा एंड रिकॉर्डिंग्स भी मिलने वाली हैं। इस बैच में मैं आपको करवाने जा रही हूँ important topics of all the subjects और हर एक सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट हम करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि 200 प्लस रहने वाले हैं, मतलब कि उन चीज़ों पे फोकस करेंगे जो कि एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट आएंगी। साथ ही में रहने वाली है MCQ classes of all the subject, subject wise subject, जैसे जैसे टॉपिक्स चलेंगे वैसे एमसीक्यूज क्लासेस होंगी। टेस्ट सीरीज चलती है Sunday to Sunday, doubt classes रहती है, प्रीवियस ईयर पेपर आप लोगों को मिलता है। साथ ही में डिस्कस करते हैं लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस रहती है। अगर आप लाइव नहीं लगा पाते तो आपको रिकॉर्डिंग्स भी रोज़ मिलती हैं और आप लाइव भी लगा सकते हो। ये बैच जो है ये 3 मंथ्स का बैच है और जो दूसरा बैच है वो है 2499 का जो इस टाइम ऑफर में चल रहा है 2299 का। सो आप आज ही ज्वाइन कर सकते हो। ये बैच है 4 मंथ्स का फुल फ्लेज बैच। इसमें ये रहेगा कि आपको सबसे पहले आपका बेसिक क्लियर किया जाएगा, अनाटमी एंड फिजियोलॉजी आपको करवाई जाएगी एंड नॉन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी करवाए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि वो इंपॉर्टेंट नहीं है, बस कि उनमें से क्वेश्चंस थोड़े कम आते हैं। सो पर हमारा बेसिक क्लियर करने के लिए हमें वो टॉपिक्स करने पड़ेंगे। देन इसमें आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी करवाएंगे, ऑल थ्योरी कराई जाएगी हर एक सब्जेक्ट की, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इसमें भी आपको बताए जाएंगे जो आपको करने हैं। एमसीक्यू क्लासेस रहेंगी, डाउट क्लासेस रहेंगी, टेस्ट सीरीज भी रहेंगी एंड प्रीवियस ईयर पेपर भी रहेंगे। ये बैच रहेगा फुल 4 मंथ्स का batch, specially for RRB and NORCET. आप आज ही ज्वाइन कर सकते हो, ये नंबर है आपकी स्क्रीन पे, इस पे कॉल या फिर मैसेज करके। सो, चलती हूँ मैं अपने क्वेश्चन पे। 731 क्वेश्चन है एंड ESIC के लिए अगर आपको ESIC के लिए अभी भी ज्वाइन करना है तो 799 का एमसीक्यू क्रैश कोर्स हमारा चल रहा है जिसमें आपको एमसीक्यूज की लाइव एंड रिकॉर्डेड क्लासेस मिल रही हैं, टेस्ट सीरीज मिल रही है, डाउट क्लासेस मिल रही हैं एंड प्रीवियस ईयर पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं। 799 का ESIC का क्रैश कोर्स भी आप इस नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके आज ही ज्वाइन कर सकते हैं। सो, चलते हैं हम अपने क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। A client is watching the news, tells the nurse that the newscaster is sending a news to the message to the client, what term is used to identify the symptoms. तो देखो एक क्लाइंट है, न्यूज वॉच कर रहा है, तो नर्स कहता है कि न्यूज कास्टर ना उसे मैसेज सेंड कर रहा है क्लाइंट को, ठीक है। सो कह रही है इसमें आपको क्या आइडेंटिफाई होता है। देखो अगर आपके पास एक पेशेंट है, उसके सामने आपने न्यूज़ चला ली और वो कह रहा है कि ये जो न्यूज़ में कास्ट कर रहा है, जो न्यूज़ कास्ट कर रहा है, एंकर है जो, वो उसे मैसेज कर रहा है, तो इसमें मतलब उसे क्या हो रहा है, क्या आइडेंटिफाई करते हो, क्या सिम्टम है ये? Hallucination, idea of reference, delusion, flight of ideas. So देखो हेलुसिनेशन तो हमें पता है कि एब्सेंस ऑफ स्टिमुलाई में गलत परसेप्शन होना, किसका? एब्सेंस ऑफ स्टिमुलाई में क्या होना, फॉल्स परसेप्शन होना, कुछ ना हो के भी पेशेंट को यहाँ पे समझ लगना कि हाँ कुछ है, पर यहाँ पे तो देखो न्यूज़ चल रही है, मतलब वो न्यूज़ को देख के ही कुछ बोल रहा है, तो स्टिमुलस तो प्रेजेंट है, तो हेलुसिनेशन तो हमारा नहीं हो सकता। डिल्यूजन होता है false and fixed belief, false और फिक्स्ड बिलीफ होना, लाइक like अगर कोई मुझे मारना चाहता है, इवन दो वो नहीं मारना चाहता तब भी मुझे मारना चाहता है, it's a false and fixed belief. Flight of ideas होता है, एक आइडिया आया, उसके बाद दूसरा आइडिया आया, उसके बाद तीसरा आइडिया आया, मतलब बार बार आइडियाज जो है, आइडियाज पे आइडियाज आई जा रहे हैं। ये मोस्टली हमें देखने को मिलता है इन द मेनिया का पेशेंट, ठीक है। सो ये it's a idea of reference. Reference का मतलब होता है पेशेंट को लगता है कि everyone is talking about him. क्या लगता है? एवरी वन, लिख लेना, everyone is talking about him और टॉकिंग अबाउट हिम और हर, ठीक है। सो जो राइट ऑप्शन रहेगा is your idea of reference. I think question clear हो गया होगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। A slight bluish discolouration around the navel is a sign of. So जो ये ब्लूइश डिस्कलरेशन हो जाती है नेवल के अराउंड ऐसे करके, उसको हम क्या बोलते हैं? Cullen sign, Kernig sign, Brudzinski sign, Kernig sign, ठीक है। So it's a Cullen sign. Cullen sign हमें किसमें देखने को मिलता है? पेनक्रेटाइटिस में, ठीक है। किसमें देखने को मिलता है? पेनक्रेटाइटिस में। एक हमें कूलन साइन देखने को मिलता है, एक हमें देखने को मिलता है एक और साइन, तो उस साइन का आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। पेनक्रेटाइटिस में ये देखने को मिलता है, ये हमें नेवल के पास देखने को मिलता है, जैसे कि ये नेवल है, अम्बिलिकल रीजन है। और जो मैं दूसरा साइन देखने को बोल रही हूँ वो हमें फ्लैंक एरिया में देखने को मिलता है, जो आपका फ्लैंक एरिया, साइड वाले एरिया में आपको देखने को मिलता है। सो दो साइंस हमें जो है देखने को मिलते हैं in the pancreatitis. Kernig and Rovsing sign, sorry Kernig and Brudzinski sign हमें मेनिंजाइटिस में देखने को मिलता है। ये मैं पहले भी आपको समझा चुकी हूँ दोनों साइंस, क्लियर। नेक्स्ट पे चलते हैं। A 55 years age chronic alcoholic male presented with irrelevant talk, tremor, sweating. He had his last drink 3 days back. What will be the probable diagnose? 55 years का एक मेल है, क्रॉनिक अल्कोहलिक एडिक्टेड है वो, ठीक है। अब वो आया है, इरेलीवेंट टॉक कर रहा है, उसे ट्रेमर्स आ रहे हैं, स्वेटिंग हो रही है, और उसने अपनी जो लास्ट ड्रिंक अल्कोहल जो है 3 दिन पहले ली थी। सो अब उसका प्रोबेबल डायग्नोज क्या हो सकता है?
Delirium tremor, discontinuous syndrome, post acute withdrawal symptom, all of the above. So it's a delirium tremors. देखो अगर वो इररेलेवेंट टॉक कर रहा है मतलब वो कॉन्शियसनेस में नहीं है, ट्रेमर्स आ रहे हैं सो ऑब्वियसली उसे फिट्स आ रहे हैं, विड्रॉल सिम्टम है, स्टैमर, अल्कोहल विड्रॉल के ये सिम्टम्स हैं, ठीक है ना, ये आपको याद होने चाहिए। अल्कोहल विड्रॉल के ये सिम्टम्स होते हैं, ट्रेमर्स आना, डिलीरियस रहना। सो जो उसका प्रोबेबल डायग्नोज होगा that is your delirium tremors, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। All of the following are causes of hydrocephalus. तो ये सारे जो है हाइड्रोसेफेलस के कॉजेज है, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट जो लिखा होता है ना, अगर ये आपने पढ़ लिया तो आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी, अगर ये आपने मिस कर दिया तो आपका जो सारा का सारा जो रह गया वो रह गया, ठीक है ना। सो ये सारा जो ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना है और देखना है कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक्सेप्ट जरूर पढ़ना है, कभी कभी हम एक्सेप्ट नहीं पढ़ते और कंफ्यूजन हो जाती है। सो हाइड्रोसेफेलस का ये सारे कॉजिंग है except obstruction in flow of flow of mind, interference with the absorption of fluid, leakage of CSF, increase production of fluid. So देखो क्या होता है, what is hydrocephalus, क्या होता है, डीप ब्रेन की कैविटीज में बिल्डअप हो जाता है फ्लूइड। कौन सा fluid? Buildup of fluid in deep cavities of the brain. So वो फ्लूइड क्या होता है हमारा सीएसएफ, उसकी ओवर प्रोडक्शन हो जाती है या फिर उसकी क्या हो जाती है, ऑब्स्ट्रक्शन आ जाती है। सो ऑब्वियसली ऑब्स्ट्रक्शन भी होती है, ऑब्जॉर्प्शन में भी प्रॉब्लम आती है एंड इंक्रीज प्रोडक्शन भी होती है। क्या नहीं कॉज करता hydrocephalus? Leakage of the CSF. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक्सेप्ट, ठीक है। दो चीजें, कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम आती है, पेशेंट का जो सीएसएफ है या फिर वो प्रोड्यूस नहीं होता या फिर वो उसकी ऑब्स्ट्रक्शन आ जाती है उसके फ्लो में, ठीक है। कम्युनिकेटिंग एंड नॉन कम्युनिकेटिंग आपने हाइड्रोसेफेलस पढ़ा होगा अच्छे से, ठीक है। सो लीकेज ऑफ सीएसएफ नहीं होती है, क्लियर। नेक्स्ट पे चलते हैं। Earliest sign of hydrocephalus nurse would observe in a two week old infant. तो हाइड्रोसेफेलस का अर्लीस्ट साइन क्या है जो कि नर्स दो वीक ओल्ड बच्चे में देखेगी? Sunken eyes, high pitched shrill cry, bulging anterior fontanelle, increase head circumference. तो without any delay third option को टिक करो, बल्जिंग एंटीरियर फॉन्टेनल। अभी मैंने क्या कहा ऊपर वाले क्वेश्चन में, बिल्डअप ऑफ फ्लूइड। सो जब बिल्डअप हो जाता है फ्लूइड कैविटीज में, ऑब्स्ट्रक्शन आ जाएगी तो फ्लूइड वहीं बिल्डअप हो जाएगा, प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाएगी तो ब्रेन में कहाँ रहेगा, सोजिश ही देखने को मिलेगी। तो आपको इंटीरियर फॉन्टेनल जो है बच्चे का आगे वाला फॉन्टेनल जो है वो क्या देखने को मिलता है, बल्ज आउट। सो ये अर्लीस्ट साइन में भी काउंट होता है, तो इसको लिख लेना, ठीक है। संकनाइज्ड एंड हाई पिच साउंड जो है वो भी हमें देखने को मिलती है, बट जो संकन आइज है वो हमें देखने को मिलती है डिहाइड्रेशन में, ठीक है ना। सो बल्जिंग एंटीरियर फॉन्टेनल जो है अर्लीस्ट साइन इन्होंने पूछा, ये सारी चीजें हमें देखने को मिलती है हाइड्रोसेफेलस में, पर जो अर्लीस्ट साइन है वो bulging of the anterior fontanelle बच्चा देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलने से पहले आपको थोड़ा सा बैचेस का बता दूं, अगर आरआरबी और नॉर्सेट के लिए आप कंसेप्ट क्लियर करना चाहते हो, मेरे से पढ़ना चाहते हो, तो डीले मत करो। आरआरबी की seven eighty nine, 680 सॉरी RRB की 678 पोस्टें आउट हो चुकी है। नंबर आपकी स्क्रीन पे आज ही आप दो बैचेस ये ज्वाइन कर सकते हो। एक है 1499 का, एक है 2299 का, जो कि इस टाइम ऑफर में चल रहा है। एक है 3 मंथ्स का बैच बच्चे, एक है 4 मंथ्स का। 3 मंथ्स में आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक मिलेंगे ऑल सब्जेक्ट्स के, 200 प्लस रहेंगे, MCQs classes, test series, doubt classes, previous year paper रहेंगे। लाइव एंड रिकॉर्डेड जो है आपके पास ये बैच रहने वाला है, लाइव भी मिलेगा, रिकॉर्डिंग्स भी आपको रोज़ मिला करेंगी अगर आप नहीं लगा पा रहे। 4 मंथ्स के बैच में सबसे पहले आपका बेसिक क्लियर किया जाएगा, एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी कराई जाएगी, नॉन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी आपको समझाए जाएंगे, कुछ नहीं छोड़ा जाएगा। हर एक सब्जेक्ट की थ्योरी होगी, important topic, MCQs, doubt classes, test series, previous year paper, nutrition जैसा सब्जेक्ट, माइक्रोबायोलॉजी, सारी चीज़ें आपको करवाई जाएंगी। एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी जो जितने भी अच्छे अच्छे सारे सब्जेक्ट्स हैं वो आपको क्लियर किए जाएंगे। आप आज ही ज्वाइन कर सकते हो इस नंबर पे 7973244089 पे कॉल या फिर मैसेज करके। दोनों ही बैचेस लाइव एंड रिकॉर्डेड है। ESIC के लिए 799 का MCQ crash course अगर आपको ज्वाइन करना है तो कर सकते हो, जिसमें आपको MCQs करवाए जाएंगे, test series, doubt classes and previous year paper मैं करवा रही हूँ, वो भी आज इसी नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके ESIC के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। 746 most serious side effect of streptomycin. So streptomycin का मोस्ट सीरियस साइड इफेक्ट कौन सा आता है? स्ट्रेप्टोमाइसिन कब देते हैं हम? एंटी ट्यूबरकल ड्रग है, ठीक है। So ototoxicity, ocular toxicity, hepatotoxicity, bleeding disorder. So obviously it's a ototoxic drug जो कि आपकी ईयर की क्रेनियल नर्व को क्या करती है, डैमेज करती है। दो ही ड्रग्स है, इथम्बिटॉल एंड स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये दोनों क्या होती है, न्यूरोटॉक्सिक होती है, आपकी क्रेनियल नर्व्स को डैमेज करती है। नेक्स्ट है psychological change in an individual from birth to old age is referred as. So ये प्रीवियस ESIC exam का क्वेश्चन है कि कौन सा साइकोलॉजिकल चेंज आता है बर्थ से लेके ओल्ड एज में तक पेशेंट में। General development, physiological, social. So development होती है, हमारे जो थॉट्स हैं उनकी डेवलपमेंट होती है, हम नई नई चीज़ों के बारे from the birth to old age एक लर्निंग प्रोसेस में रहते हैं जिससे एक पर्सन डेवलप होता है। सो ये साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल तो डेवलपमेंट ही होती है, जर्नल ये सारी चीज़ें साइकोलॉजिकल नहीं है। नेक्स्ट पे चलते हैं, which is not a property of extrovert personality. So extrovert की पर्सनालिटी की प्रॉपर्टी कौन सी नहीं है? एक्सट्रोवर्ट पर्सनालिटी मतलब जो पर्सन बहुत ज़्यादा सोशली होता है, सोशलाइज होता है। Excitement seeks and like variation, social in nature, enjoy travelling, exhibit extreme aggression. So social में एक्सट्रीम एग्रेशन वो शो नहीं करता, बहुत सोशल होता है पेशेंट, ज़्यादा छोटी छोटी बातों को दिल पे नहीं लगाता, पॉजिटिव रह के चलता है। देखो वो एक्साइटेड भी होता है, सोशल इन नेचर भी होता है और ट्रैवलिंग भी इंजॉय करता है ऑब्वियसली, क्योंकि एक्सट्रोवर्ट इन नेचर है। दो पर्सनालिटीज होती है, introvert and extrovert. So introvert जो होते हैं वो अपने में ही खुश रहते हैं, किसी से मिलना जुलना पसंद नहीं करते। एक्सट्रोवर्ट जो है बहुत ज़्यादा सोशली होते हैं, बहुत बड़ा फ्रेंड सर्कल होता है उनका। क्लियर? ये भी ESIC का ही प्रीवियस क्वेश्चन है।
नेक्स्ट है deficiency of vitamin D in children's may cause. So vitamin D की न्यूट्रिशन से क्वेश्चन करवा रही हूँ। विटामिन डी की डेफिशिएंसी क्या चिल्ड्रंस में कॉज करती है? ऑस्टियोमलेशिया, रिकेट, प्लेग्रा या फिर बेरी बेरी। सो सो क्या कॉज करती है? इट्स अ रिकेट्स कॉज करती है। डिफेक्टिव बोन फॉर्मेशन हो जाती है यंग चिल्ड्रंस में। लिख लेना इसके आगे, डिफेक्टिव हो जाती है बोन की फॉर्मेशन। बोन्स जो है वो फॉर्म जो होती है वो डिफेक्टिव होती है। सिक्स मंथ से लेके लिख लेना किस एज में, ज़्यादातर सिक्स मंथ से लेके टू ईयर्स के बच्चे में due to the vitamin D deficiency जो है ये देखने को हमें मिलता है। नेक्स्ट है which antibody is seen in a recent infection. So recent infection में कौन सी एंटीबॉडीज एक्टिव होती है? I G M, I G G, I G E, I G D. So इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पता है, मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे कि कौन सी एंटीबॉडी, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिसेंट इन्फेक्शन में जो है वो एक्टिव होती है। क्लियर? सो जो मैंने आप लोगों से लास्ट क्वेश्चन पूछा था, चलते हैं उस क्वेश्चन पे। ये रहा, इन एडल्ट एनीमा ट्यू, नहीं ये वाला क्वेश्चन नहीं था, ये था। अगर बीपी कफ जो है नैरो होता है और लूजली टाइट, लूजली जो है अपने रैप किया है, अडल्ट में पूछा है, तो वो फॉल्सली लो बीपी आपको देगा, क्योंकि वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन जो वेसल है वो कॉन्स्ट्रिक्ट ही नहीं हो पाएगी, ब्रेकियल आर्टरी जो है वो कॉन्स्ट्रिक्ट ही नहीं हो पाएगी, और जब वेसल ही कॉन्स्ट्रिक्ट नहीं होगी तो वो बीपी फॉर्म कैसे करेगी, ठीक है ना, प्रेशर कैसे आपको फील होगा। What is BP? Pressure exerted by the blood on the wall of the blood vessel. So जब जो प्रेशर है वो आपको फील ही नहीं हो पाएगा तो बीपी कहाँ से फॉल होगा, बीपी तो लो ही आएगा। सो जो राइट ऑप्शन रहेगा is your option number one. So that's it for this video. Video अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। एंड अगर आप लोगों को बैचेस ज्वाइन करने हैं सो विदाउट एनी डिले आज ही आप इस नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके ज्वाइन कर सकते हैं। बैचेस जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। आरआरबी एंड नॉर्सेट के लिए बैचेस है वन फोर डबल नाइन का और टू फोर डबल नाइन का बैच जो है इस टाइम जो है ऑफर में चल रहा है टू टू डबल नाइन का। जो वन फोर डबल नाइन का है वो थ्री मंथ्स का है, टू टू डबल नाइन का फोर मंथ्स का, दोनों ही लाइव एंड रिकॉर्डेड बैच है। डिस्क्रिप्शन आपको लिखी हुई है। इसमें मैं आप लोगों को करवाऊंगी वन फोर डबल नाइन में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है वो आपको करवाने वाली हूँ मैं, ताकि आपको क्लियर हो जाए। साथ ही मैं आपको करवाने वाली हूँ two hundred plus important topic, MCQs, test series, doubt classes and previous year paper. और जो फोर मंथ्स का बैच है इसमें सबसे पहले आपका बेसिक क्लियर किया जाएगा, क्योंकि आजकल बहुत बच्चों का नहीं क्लियर है। नॉन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी कराए जाएंगे, ऑल थ्योरी कराई जाएगी, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी, MCQ, doubt classes, test series, previous year paper, nutrition, microbiology, anatomy and physiology सब रहने वाला है इस फोर मंथ्स के बैच में। तो आज ही ज्वाइन कर सकते हैं नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके। ESIC के लिए सेवन डबल नाइन का एमसीक्यू क्रैश कोर्स स्टार्ट हो गया, जिसमें test series, MCQs, doubt classes, previous year paper आपको मिलेंगे। So that's it for this video. मिलती हूँ कल की वीडियो में। Till then do hard work and make your parents proud. All the best.